दुनिया भर में लोगों की अलग अलग चीजों को लेकर अलग अलग राय हैं। भारत में भी कई चीजों को शुभ और अशुभ की श्रेणी में रखा जाता है। इसी कड़ी में कुछ बातें ऐसी भी होती हैं जो अंधविश्वास फैलाती हैं। जैसे बहुत से लोग कुत्ते का रोना, बिल्ली का रास्ता काटना, रात में नाखून काटना आदि को अशुभ मानते हैं। ऐसे ही कांच या शीशे का कोई सामान टूटना भी बहुत से लोग अशुभ मानते हैं। हालांकि कुछ लोगों का यह मानना भी है कि कांच का टूटना शुभ फल देता है, लेकिन वास्तु के हिसाब से देखा जाए तो कांच या शीशे का टूटना अशुभ नहीं होता, बल्कि शुभ होता है। लेकिन टूटे कांच को घर में रखना जरूर अशुभ हो सकता है। भारतीय Vastu Shastra में शीशा सबसे महत्वपूर्ण चीज मानी जाती है। शीशे को Vastu Shastra के अनुसार लगाना चाहिए। शीशा हमेशा सच्चाई को प्रतिबिंबित करता है। वो हमेशा उनके सामने की वस्तु या व्यक्ति की वास्तविकता को दिखाता है। आईना ईमानदार होता है क्योंकि वो कभी कुछ नहीं छुपाता। इसी कारणवश यह कहा जाता है कि आईना कभी झूठ नहीं बोलता। टूटा हुआ शीशा वास्तु के अनुसार अशुभ माना जाता है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कांच और शीशे के टूटने को लेकर Vastu Shastra में क्या कहा गया है और इस मामले में विज्ञान क्या कहता है। और यदि आपके घर में कांच या उससे बनी हुई कोई चीज धोखे से टूट गई है तो उसे आपको तुरंत क्यों हटा देना चाहिए। आइए हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताते हैं। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहे और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, हमारे घर में कांच से बनी कई सारी चीजें होती हैं, जैसे शीशा, टेबल, खिड़कियां, ग्लास और अन्य घरेलू वस्तुएं। यह बात सत्य है कि धोखे में या अनजाने में हमसे कांच टूट जाता है। हमें हमेशा यह सलाह दी जाती है कि टूटा हुआ कांच घर में कभी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वह अशुभता का संकेत माना जाता है। प्राकृतिक रूप से कांच नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करता है और जब यह टूट जाता है तो सभी नकारात्मक ऊर्जा निकलकर घर में जाती है। यह नकारात्मक ऊर्जा घर में रह रहे प्रत्येक व्यक्ति के जीवन और घर के वास्तु को प्रभावित करती है। कभी भी अपने आप को टूटे शीशे में मत देखो, क्योंकि यह एक आगामी समस्या का प्रतीक माना जाता है। दोस्तों, वास्तु सलाहकार बताते हैं कि सभी के बेडरूम में एक ऐसा शीशा होता है जिसमें व्यक्ति अपनी छवि निहारता है। ऐसे में अगर वो शीशा टूट जाए या उसमें दरार आ जाए तो आपको नुकसान तो होगा, मगर यह संकेत है कि कोई बला आप पर आने वाली थी जो उस शीशे के ऊपर आ गई। ऐसे में आप किसी बड़े संकट से बचते हैं तो यहाँ पर शीशे के टूटने को शुभ कहा जा सकता है। वहीं अगर घर की खिड़कियों और दरवाजों का शीशा अचानक टूट जाए या उसमें दरार आ जाए तो इसका मतलब है कि आपको सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि भविष्य में आपको बहुत परेशानी का या बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है।
दोस्तों, कांच का टूटना बेशक शुभ संकेत है, लेकिन टूटे या चटके कांच या शीशे को घर में रखना वास्तु के अनुसार अशुभ माना जाता है। ठीक उसी तरह जैसे टूटे बर्तनों में भोजन न करने की सलाह दी जाती है। मान्यता है कि टूटे कांच से सकारात्मक ऊर्जा का ह्रास होता है और घर में नकारात्मकता फैलने लगती है। ऐसे में तमाम परेशानियां घर में आती हैं। इसलिए अब की बार घर में कभी अचानक से कांच टूट जाए तो बिना शोर शराबा किए उस कांच को चुपचाप घर से बाहर फेंक दें। वैज्ञानिक के नज़र से देखा जाए तो कांच बहुत नाजुक होता है और शुरुआती समय में इसे दूर देशों से मंगाया जाता था, तब ये बहुत महंगा हुआ करता था। इसकी उपलब्धता के लिए काफी रकम खर्च करनी होती थी और इसे मंगाने में समय भी अधिक लगता था। ऐसे में कांच को लोग संभाल कर रखें और इसकी देखरेख में सावधानी बरतें, इसलिए इसके टूटने को लेकर तमाम तथ्यों को धर्म और सेहत से जोड़ दिया गया, क्योंकि धर्म को लेकर लोगों के मन में हमेशा से ही आस्था रही है और सेहत के प्रति तब लोग काफी सजग हुआ करते थे, इसलिए वे इन तथ्यों में विश्वास करने लगे और समय के साथ ये विश्वास और मजबूत हो गया। आइए हम जानेंगे शीशे से जुड़े कुछ Vastu tips. दोस्तों, शीशा न सिर्फ चेहरा देखने के लिए यूज होता है, बल्कि घर की खूबसूरती बढ़ाने का काम भी करता है। मगर शीशा अगर वास्तु के हिसाब से लगा हो तो घर में सुख शांति बढ़ाने का काम भी करता है। चलिए आज हम आपको बताते हैं कि घर में पॉजिटिव एनर्जी बढ़ाने के लिए किस आकार या फिर साइज और कौन से दिशा में शीशा रखना चाहिए। दोस्तों, Vastu Shastra के अनुसार घर में आईना हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पॉजिटिव एनर्जी उत्तर या पूर्व दिशा में होती है, इसलिए इस दिशा में आईना लगाना शुभ माना जाता है। Vastu Shastra के अनुसार घर में लगा आईना कभी भी धुंधला नहीं होना चाहिए। धुंधले शीशे में अपना प्रतिबिंब देखने से नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, इससे अपनी छवि खराब होती है, इसलिए कभी भी घर में धुंधला शीशा नहीं लगाना चाहिए। घर में हमेशा चौकोर शीशा ही लगाना चाहिए। Vastu Shastra के मुताबिक घर की तिजोरी या अलमारी के सामने लगा हुआ शीशा घर में धन की वृद्धि करता है। Vastu Shastra के अनुसार घर में दक्षिण या पश्चिम दिशा में शीशा नहीं लगाना चाहिए, इससे घर में कलह और कलेश बढ़ता है। इसके साथ ही घर की दीवारों पर आमने सामने शीशा नहीं लगाना चाहिए, इससे तनाव बढ़ता है। दोस्तों, कभी भूलकर भी घर के मुख्य दरवाजे पर शीशा ना रखें। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। इसके साथ ही मुख्य दरवाजे पर कोई चमकदार चीज भी ना रखें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने देखा घर में कांच का सामान या शीशा टूटने पर आपको उसके कौन से शुभ और अशुभ फल मिलेंगे। हमने आईने से जुड़े Vastu tips और इसे लगाने के क्या नियम है ये भी बताए। हम आशा करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.